Welcome to unique classes of RightWay. Micro economics की आपकी ये सेकंड क्लास है, INTRODUCTORY MICRO ECONOMICS की, यूनिट 2 की, लॉ ऑफ डिमांड की, अनइलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की सेकंड क्लास। सबसे पहले आप क्लास नंबर लिखिए, फिर जो मैंने पिछले क्लास में कुछ बातें करी थी उनको थोड़ा सा क्विक रिवीजन करेंगे और फिर इसके बाद आज की क्लास के टॉपिक पे जाएँगे। लिखिए क्लास नंबर सेकंड। पिछले क्लास में क्या-क्या बात हुई थी आपसे? जो मेन बातें हुई थी कि डिमांड कर्व को डिराइव किया था और बताया था कि नीड से बना want, want backed up with financial capacity and will power, willingness, तो डिमांड में कन्वर्ट हुआ। डिमांड के का प्राइस के साथ भी रिलेशन है, जो नेगेटिव रिलेशंस होते हैं, उससे डिमांड फंक्शन की बात हुई, डिमांड शेड्यूल की बात हुई, डिमांड कब डिराइव हुआ, डिमांड कब लीनियर हो सकते हैं, नॉन लीनियर हो सकते हैं। लीनियर डिमांड कब है तो स्लोप क्या होगा, कांस्टेंट, याद रखिएगा। नॉन लीनियर में स्लोप क्या होगा, वेरिएबल, हर पॉइंट पे स्लोप अलग-अलग होता है। किसी भी डिमांड कर्व का स्लोप क्या होता है, टेन थीटा, जो पी बाई बी होता है। अदरवाइज अगर आप कैलकुलस लगाते हैं, डिफरेंशियल लगाते हैं, तो change in P upon change in Q, that is del P upon del Q. अगर ये कांस्टेंट फिगर आया तो कांस्टेंट स्लोप है, अगर ये with, with function of P आया तो वेरिएबल स्लोप है। अगर मैंने देखा कि माइनस वन बाई टू आया था, इसका मतलब डिमांड का आपका स्लोपिंग डाउनवर्ड था एंड कांस्टेंट था, स्ट्रेट लाइन था। अगर यहाँ पे स्लोप आपका minus one by four P आया तो हर पॉइंट पे स्लोप चेंज होगा, तो ये कर्व हो जाएगा। ये बातें हो गई थी, इस पे और भी क्वेश्चंस की जरूरत पड़ेगी तो हम धीरे-धीरे करते रहेंगे। आज की क्लास का टॉपिक क्या है, why does law of demand operates. मैंने इन सारे classes का नाम दिया वार्म अप classes. क्या नाम दिया बच्चे? Warm up classes. Warm up classes. कोई भी बड़ा काम करने से पहले थोड़ा सा वार्म अप करना पड़ता है ना, तो ये वार्म अप classes जो classes बहुत बच्चे जानते होते हैं, लेकिन आज हम क्विक रिवीजन करेंगे। मैंने पहले कह दिया कि जितनी बातें मैं आपसे करता हूँ उन सब के स्टडी मटेरियल्स भी आप तक पहुँच जाएँगे। किसके थ्रू? या तो आप फिजिकल फॉर्म में भी ले सकते हैं मेरे सेंटर पे आके, या फिर आप इसके पीडीएफ फॉर्म में आप मेरे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। आइए जी बच्चे देखिए, डिमांड का डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों होता है। डाउनवर्ड स्लोपिंग होने के सबसे पहला पॉइंट क्या है? सबसे पहला पॉइंट है डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी। सारा एक्सप्लेन करते चले जाएँगे, अगर आप भूल गए हैं तो आज आपके पास सही वक्त है वार्म अप करने का और याद करने का। डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी एग्जाम्पल से समझाते हैं।
मान लीजिए कि किसी डेजर्ट में आप फंस गए हैं, डेजर्ट में फंस गए, डेजर्ट समझते हैं ना, जहाँ बिल्कुल क्या है, रेत ही रेत, और वहाँ पानी नहीं है, आपको प्यास बहुत तेज़ लगी है, बिल्कुल पानी नहीं दिख रहा कहीं पे, एक ग्लास वाटर है कहीं किसी के पास है, उसकी कीमत वो बंदा एक लाख रुपए मांग रहा है, आपकी जान पर आफत आ पड़ी है, आप एक लाख पेमेंट कर दोगे और वो एक ग्लास ऑफ वाटर खरीद लोगे, अगर आपके लिए पॉसिबल हुआ तो। लेकिन वो बंदा फिर देखता है कि आप काफ़ी पैसा देने वाले बंदे हैं, एक ग्लास वाटर आपको और ऑफर करता है, आप उसको एक लाख रुपए नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि आपकी जान पे आफत पड़ा पड़ी थी तो आप कुछ भी पे करने को तैयार थे, लेकिन एक गिलास पानी जैसे आपको मिल गया, इसका मतलब है कि अभी आप कम से कम 10-12 घंटे, 15 घंटे, 24 घंटे या ज़्यादा समय तक क्या कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं। आप कहोगे देखी जाएगी तब की तब, अभी मैं एक लाख नहीं पे कर सकता हूँ। झट से सामने वाला बंदा क्या बोलेगा, ठीक है भाई आप पचास हज़ार दे दो, आप दे देंगे उसको, क्या पता चौबीस घंटे बाद भी पानी ना मिले। कहाँ एक लाख रुपए आपने पहले ग्लास की पानी की कीमत चुकाई थी और कहाँ दूसरे ग्लास की कीमत कितनी चुकाई, पचास हज़ार। क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि फर्स्ट ग्लास की यूटिलिटी आपके लिए क्या थी, बहुत ज़्यादा थी, मैक्सिमम थी। लेकिन सेकेंड क्लास की यूटिलिटी, सेकेंड ग्लास की यूटिलिटी क्या हो गई, ड्रास्टिकली रिड्यूस हो गई, कम हो गई। अगर वही बंदा थर्ड ग्लास आपको ऑफर करे तो आपसे कहेगा पचास हज़ार में लो, आप नहीं लेंगे। हो सकता है वो आपसे कहे कि चलो पच्चीस हज़ार में ले लो, आप हो सकता है ले लें। देखो थर्ड ग्लास की यूटिलिटी क्या हो गई, कितनी कम हो गई। फोर्थ ग्लास दस हज़ार में भी आप ले सकते हैं, फिफ्थ ग्लास पाँच हज़ार में ले सकते हैं, सिक्स्थ ग्लास आप एक हज़ार में ले सकते हैं, सेवन्थ हम पाँच सौ एंड टेंथ आप हो सकता है बीस रुपये में ले लें आप। देखा कितनी ज़बरदस्त तरीके से यूटिलिटी क्या हुई, रिड्यूस हुई। पहले ग्लास ऑफ वाटर की कितनी ज़्यादा यूटिलिटी थी, ठीक है ना। इन इस कॉन्सेप्ट्स को हम आगे भी बताएंगे आपको, लेकिन अभी अब इसको वाटर डायमंड पैराडॉक्स बोलते हैं उसको, आगे इसका एग्जांपल देंगे तो इसके बारे में फिर से समझाएंगे। अदरवाइज यहाँ आपने देख लिया कि जब कोई चीज़ आपके पास ज़्यादा होता है तो उसकी यूटिलिटी क्या होती है, कम होती है। कोई भी चीज़ आपके पास ज़्यादा होता है उसकी यूटिलिटी कम होती है। आप देखिए ज़िंदगी में सर्वाइव करने के लिए जो सबसे ज़्यादा एसेंशियल चीज़ होते हैं ना, नेचर ने उसकी भरमार कर रखी है। नेचर ने भरमार कर रखी है। जैसे क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन भरमार है, हर जगह उपलब्ध है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएंगे तो और ऑक्सीजन फ्रीली मिलता चला जाएगा आपको। वाटर चाहिए, वाटर भी फ्री है। लेकिन जो इकोनॉमिस्ट है या इकोनॉमिक वर्ल्ड वो क्या चाहता है, इस पर भी अपनी मोनोपोली क्रिएट करना चाहता है, वाटर पे भी एयर पे भी। अगर ऐसा हो गया तो फिर वाटर एयर कौन खरीद पाएगा, जिसके पास पैसा होगा, वो भी सेल होगा। ये बात की बात आगे पढ़ेंगे हम लोग, तो अभी ये समझ लीजिए कि जो बहुत ही एसेंशियल चीज़ है उसकी काफ़ी अबंडेंस क्वालिटी नेचर में ऑलरेडी उपलब्ध है, और जिसकी ज़्यादा क्वांटिटी उपलब्ध है वो हमारे ज़िंदगी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है, फिर भी उसकी यूटिलिटी क्या हो गई है, कम हो गई है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा उपलब्ध है। तो वही बात है, मार्जिनल यूटिलिटी डिमिनिशिंग है, हर एक एडिशनल यूनिट के साथ साथ क्या होता है, यूटिलिटी कम होता जाता है। आपने क्या देखा कि जब ग्ला, ग्लास ऑफ वाटर की यूटिलिटी कम हो रही थी तो हम ज़्यादा वाटर तभी परचेज कर पाए जब उसकी प्राइस क्या हुई, कम हुई। समझ गए? ज़्यादा वाटर, पहला पॉइंट को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी डीएमयू।
आप ज़्यादा वाटर कब परचेज कर पाए? जब उसकी प्राइस क्या हुई है, गिरी है। और वाटर कब परचेज कर पाए? जब उसकी प्राइस और कम हुई है। इसका वजह समझा दिया, डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी। पहले ग्लास की कीमत ज़्यादा थी क्योंकि यूटिलिटी ज़्यादा थी, दूसरे ग्लास की कीमत कम है क्योंकि यूटिलिटी क्या है, कम है। तो लॉ ऑफ डिमांड क्यों ऑपरेट करता है, प्राइस के घटने से क्वांटिटी क्यों बढ़ती है, ये आपने यहाँ पे डीएमयू के हेल्प से देखा, डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी की हेल्प से देखा। ये रनिंग मटेरियल है, आपको वार्म अप मैंने क्लास नाम इसका दिया है, इसको आपको एक राउंड क्या कर लेना है, पढ़ते चले जाना है। इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी, अभी आप कहोगे सर आप डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी की बात किया, अभी दूसरा पॉइंट में क्या बात कर रहे हो आप, इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी। यहाँ मैं लिखता हूँ ऑफ मनी, ये कह रहा है equi marginal utility of money. एक बंदा जितना पैसा खर्च करता है वो हर एक रुपीस का यूटिलिटी क्या चाहता है, सेम चाहता है। मैं एग्जांपल समझाना चाहूँगा। मान लीजिए आप रुपीज़ वन में आप परचेज करते हैं क्वांटिटी वन यूनिट और इसकी यूटिलिटी है टेन यूटिल्स। ध्यान समझिएगा, यूटिलिटी कितनी, टेन यूटिल्स। तो आप बताइए कि एक रुपये की यूटिलिटी कितनी हो गई, एक रुपये रुपये की यूटिलिटी हो गई टेन यूटिल्स, यूनिट्स में यूटिल्स, यूटिलिटी को यूटिल्स में मेजर किया जाता है। एक रुपये की यूटिलिटी कितनी हो गई, टेन रुपीज़। अब अगर मान लीजिए कि आप एक और क्वांटिटी परचेज करते हैं, एक और यूनिट, और उसकी प्राइस क्या हो गई है, घट के हो गई, मान लीजिए अब कितना, पचास पैसे हो गई है, रुपीज़ ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो। अब इसकी यूटिलिटी कितनी हो जाएगी, अब इसकी यूटिलिटी है टेन यूनिट्स ही तो है, टेन यूटिल्स है। लेकिन अगर मैं देखूं तो यहाँ पे एक रुपये की यूटिलिटी अब क्या हो जाएगी, यहाँ पे हो जाएगी ट्वेंटी यूटिल्स। पूछिए क्यों? क्योंकि पचास पैसे की यूटिलिटी अगर दस यूटिल्स के बराबर हुआ, पचास पैसे की क्या होगी, दस रुपये के बराबर हुआ, तो एक रुपये का यूटिलिटी कितना हो गया, ट्वेंटी यूटिल्स हो गया। मतलब एक रुपया आपके पास बीस यूटिल्स के बराबर हो गया। अब रुपये की कीमत आपके लिए बढ़ गई है, रुपया आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया। ऐसे ही पैसा आप नहीं फेंक सकते, अब ऐसे किसी को दे नहीं सकते हैं, बिल्कुल नहीं दे सकते हैं। बात समझ गए नहीं समझ गए? ठीक है जी। तो आपने क्या देखा यहाँ पे, अगर मैं मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक रुपया निकालना चाहता हूँ, थोड़ा आराम से इसको समझेंगे तो आपको क्लिक करेगा। तो कैसे निकाल सकता हूँ, एक रुपया मैंने खर्च किया तो मुझे एक यूनिट मिला, उसकी यूटिलिटी दस यूटिल्स थी तो ten utils divide by rupees one, इसका मतलब एक रुपये की यूटिलिटी कितनी होगी? दस यूटिल्स हो गई। सेकंड वाले केस में देखता हूँ तो मैंने पचास पैसे के हिसाब से एक यूनिट परचेज किया, उसकी यूटिलिटी कितनी थी? टेन यूटिल्स थी तो ten utils divide by fifty पैसे तो ये हो गया ट्वेंटी यूटिल्स पर रुपीज़। ध्यान समझिएगा, यहाँ पे एक रुपये का यूटिलिटी कितना हुआ? दस यूटिल्स। यहाँ पे एक रुपये कितना हो गया? ट्वेंटी यूटिल्स। तो अब रुपीस की यूटिलिटी क्या हो गई है? बढ़ गई है। आप इतने आसानी से नहीं परचेज कर पाएँगे आप, क्योंकि रुपीस आपकी पॉकेट में जो कॉस्टली हो गया, उसकी यूजफुलनेस बढ़ गई है। तो कैसे करें सर फिर हम? ऐसा करना पड़ेगा, जब पचास पैसे का रेट हो गया है तो सिर्फ़ एक यूनिट परचेज करने से बात नहीं बनेगी। मान लीजिए उस केस में क्या करना पड़ेगा, आपको ज़्यादा यूनिट परचेज करना पड़ेगा। मान लो पचास पैसे हिसाब से क्या करते हो आप, यहाँ समझाता हूँ देखो। जब फिफ्टी पैसे उसका रेट हो गया है तो आप क्या करेंगे, सपोज़ कीजिए आप तीन यूनिट्स परचेज करते हैं, प्राइस कम हो गई तो क्या करेंगे, प्राइस कम होने से आप क्वांटिटी क्या करेंगे, ज़्यादा परचेज करेंगे। मान लीजिए कितना यूनिट्स आपने परचेज किया, तीन यूनिट्स। एक यूनिट्स का यूटिलिटी क्या था, यूटिलिटी था टेन यूटिल्स। ऊपर ध्यान दीजिए, एक यूनिट का अगर एक यूनिट आपके पास है उसकी यूटिलिटी कितनी थी, टेन यूटिल्स थी। अगर आपके पास तीन यूनिट्स हो गए तो क्या आपका इसका थर्टी यूटिल्स होगा? बताइए, होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? बिल्कुल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जैसे जैसे क्वांटिटी बढ़ती जाती है यूटिलिटी क्या होती है, घटती जाती है। आप याद करो डेजर्ट में एक ग्लास वाटर की यूटिलिटी क्या थी, बहुत ज़्यादा, दूसरे की यूटिलिटी क्या हो गई, कम, तीसरे की क्या हो गई, और कम। जैसे जैसे क्वांटिटी बढ़ती है यूटिलिटी क्या होती है, कम होती है। मान लीजिए कि तीन यूनिट्स का यूटिलिटी हो गया, मान लीजिए फिफ्टीन यूटिल्स एक साथ मिलाकर फिफ्टीन यूटिल्स, समझ गए, तीन यूनिट्स का, एक का दस था, तीन का थर्टी होना चाहिए, लेकिन थर्टी होगा नहीं, क्योंकि जब भी कोई क्वांटिटी आपके पास ज़्यादा होगा तो उसकी यूटिलिटी क्या होगी, कम होगी। अब तीन यूनिट्स का यूटिलिटी कितना हो गया, फिफ्टीन यूनिट्स, और तीन यूनिट का प्राइस कितना हो गया, प्राइस कितना हो गया, तीन इंटू पचास पैसे, that is one point five rupees, one point five rupees. अब अगर हम यहाँ पे निकालना चाहिए यूटिलिटी पर रुपीस निकालना चाहें तो क्या करेंगे, fifteen utils divide by divide by one point five rupees, ये क्या आएगा देखो, अगर इसको काटते हैं तो क्या आता है, ये आता है टेन यूटिल्स के बराबर। बताइए इस ट्रांजैक्शन से पहले मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी क्या थी, टेन यूटिल्स थी, अब क्या हो गया, टेन यूटिल्स हो गया है। अब ये हम परचेज कर सकते हैं, क्यों परचेज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे equi marginal utility of money हो गया है।
मतलब मतलब ये हुआ कि एक रुपये का यूटिलिटी पहले कितना था? एक रुपये यूटिलिटी पहले कितना था? एक्सक्यूज मी, पहले कितना था यूटिलिटी? उसका था टेन यूटिल्स। अब कितना हो गया एक रुपये का? टेन यूटिल्स, टेन यूटिल्स हो गया। तो आप कब परचेज कर पाए बताओ, कब परचेज कर पाए? तभी परचेज कर पाए जब प्राइस कम हुई। प्राइस कम हुई तो क्वांटिटी क्या करना पड़ा? बढ़ाना पड़ा। प्राइस क्या कम हुई? जब प्राइस रुपीज़ वन था तो आप एक यूनिट परचेज कर रहे थे। जब price rupees point five zero हो गया तो आपने कितना परचेज किया? आपने तीन यूनिट्स परचेज किया। देखा, तब जाकर के आपकी यूटिलिटी क्या हुई? बराबर हुई। समय में तो अच्छी बात है, तो फिर एक बार मैं जल्दी से आपको रिवाइज करता हूँ। देखिए ध्यान से, देखिए, every consumer, every consumer given is limited amount of money, क्योंकि हर किसी के पास क्या होता है, मनी क्या होता है, लिमिटेड होता है। Would like to derive maximum satisfaction from the goods, किसी भी गुड्स से क्या जाता है वो maximum satisfaction and services he purchases and consume. The consumer would arrange his expenditure in such a manner that it gets what? Equal marginal utility. वो अपने एक्सपेंडिचर को इस तरह से अरेंज करेगा कि उसको मार्जिनल यूटिलिटी क्या मिले। मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब होता है एडिशनल यूटिलिटी, हर एक रुपीस को खर्च करने का utility. From the last rupees, एक एक रुपया से यूटिलिटी क्या मिले उसको, सेम मिले। He will continue to consume the same basket, वो वही यूनिट परचेज करता रह जाएगा, कंज्यूम करता रह जाएगा अगर प्राइस चेंज नहीं होता है तो। But if the price of commodity in his basket of the goods and services falls, अगर प्राइस गिरती है, he will make changes in expenditure, उसको ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा। क्यों? The fall in the price of commodity causes a divergence between the price and marginal utility. इसका मतलब हुआ अगर प्राइस गिर गई है, इसका मतलब मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी क्या हो गई है, बढ़ गई है। To restore equality, equality maintain करने के लिए the marginal utility, the consumer will purchase more units of commodity so that its marginal utility falls. अगर ज़्यादा यूटिलिटी, सॉरी, ज़्यादा यूनिट्स आप परचेज करोगे, ज़्यादा यूनिट्स आप परचेज करोगे तो उसकी यूटिलिटी क्या होगी, गिर जाएगी। और यूटिलिटी गिरेगी तो फिर आप इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी पे आ जाएँगे। Come down to the level of, level of the same price. Thus the consumer purchases more units of commodity when its price falls. समझ गए? अगर मुझे लगता है कहीं कोई प्रॉब्लम है तो मैं आपसे क्वेश्चन करके पूछता हूँ, तब मैं कंफर्म होता हूँ कि आपको समझ में आया नहीं आया। देखिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, बताइए, पहले आपको मिल रहा था एक यूनिट कितने रुपए का? सर एक रुपए का। आपने परचेज किया? Yes sir. उसकी यूटिल्स कितनी थी, यूटिलिटी कितनी थी? टेन यूटिल्स के आसपास थी, बराबर थी।
ठीक है, आपने एक यूनिट परचेज किया, अब उसकी प्राइस कितनी होगी? पचास पैसे। पचास पैसे में अगर आप एक ही यूनिट परचेज करोगे तो बात नहीं बनेगी। पैसा कम हुआ है तो क्वांटिटी ज़्यादा करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी क्या है, टेन यूटिल्स है। अगर पचास पैसे में आप एक ही यूनिट परचेज करते हो तो उस केस में यूटिलिटी क्या होती है, बढ़ जाती है। कैसे? क्योंकि टेन यूटिल्स को आपने किससे डिवाइड कर दिया, फिफ्टी पैसे से डिवाइड कर दिया, तो ट्वेंटी यूटिल्स हो गया। Marginal utility of one rupees of money exceeds, बढ़ गया है। तो क्या करना पड़ेगा सर, क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी। मान लिया कि हमने क्या किया, एक यूनिट से बढ़ करके हमने कितनी यूनिट्स परचेज करना स्टार्ट कर दिया, हमने स्टार्ट कर दिया तीन यूनिट्स। तीन यूनिट्स की यूटिलिटी क्या होगी, ऑफकोर्स एक यूनिट्स के बराबर कंपैरिजन में क्या होगी, कम होगी। मान लीजिए कितना यूटिलिटी है, फिफ्टीन यूटिल्स है। तीन यूनिट को परचेज करने के कितने पैसे लगे आपके, डेढ़ रुपया लग गए आपके। अब डेढ़ रुपया और इनको डिवाइड करो तो पर रुपीज़ यूटिलिटी कितनी है, टेन यूटिल्स। मैंने इस तरह से डिजाइन किया कि इक्वल हो जाए, अदरवाइज क्या होगा ये तो सवाल पे डिपेंड करता है। आपने क्या देखा कि टेन यूटिल्स पहले भी था, टेन यूटिल्स अब भी हो गया, लेकिन ये तभी हुआ जब आपने प्राइस गिरने के बाद क्या करी, प्राइस गिरने के बाद आपने क्वांटिटी बढ़ाई। यहीं पे लॉ ऑफ डिमांड क्या हुआ, ऑपरेट हुआ, प्राइस गिरा तो क्वांटिटी बढ़ा। मान गए? एक सेंटेंस में अगर मैं आपसे आपको समझाना चाहूँ तो आप सीधे समझें समझेंगे ये चीज़ कि प्राइस के कम होने से marginal utility of money increase कर जाता है। एक साइड तो ये हुआ। दूसरी बात, क्वांटिटी के बढ़ जाने से मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ क्वांटिटी क्या होता है, घट जाता है। तो प्राइस के गिरने से क्वांटिटी को बढ़ानी पड़ेगी, तभी जाकर के इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट फुलफिल होगा। मुझे विश्वास है आप समझ गए। नेक्स्ट पॉइंट पर आइए, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, बेहद ही आसान। अगर किसी गुड्स की प्राइस गिरती है, कम हो जाती है, तो निश्चित रूप से वो दूसरे गुड्स के कंपैरिजन में सस्ता होता है। तो जो लोग कुछ और गुड्स परचेज कर रहे थे वो भी अब ये गुड्स परचेज करना स्टार्ट कर देंगे, तो क्या होगा, डिमांड बढ़ जाएगी। मान गए? अगर मान लीजिए प्राइस गिर गया है, प्राइस गिर गया है, प्राइस पहले से कम हो गया है, तो जो कस्टमर पहले इसको नहीं परचेज कर रहे थे वो और भी कस्टमर्स इसको परचेज करने के लिए दौड़ पड़ेंगे, तो इसकी इसकी क्वांटिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। This is called substitution effect. एक रनिंग मटेरियल है, इसको आपको रीड आउट करना है। इनकम इफेक्ट, अगर बंदे का इनकम इनकम इंक्रीज करता है तो, तो बंदा क्वांटिटी ज़्यादा परचेज करेगा। लेकिन मुझे बताइए कि अगर इनकम इंक्रीज करेगा, पहले वो कोई ख़राब सा घटिया सा गुड्स परचेज करता था, तो क्या वो ज़्यादा परचेज करेगा? नहीं परचेज करेगा। अगर नॉर्मल गुड्स होगा तो वो ज़्यादा परचेज करेगा। देखिए, अगर किसी बंदे का इनकम बढ़ता है तो क्वांटिटी बढ़ता भी है, क्वांटिटी घटता भी है। क्वांटिटी बढ़ता कब है? जब वो नॉर्मल गुड्स है। क्वांटिटी घटता कब है? जब वो इन्फीरियर गुड्स है। इसके बारे में आगे बात होगी। अगर आप दस रुपये पर, दस, ten thousand rupees per month कमाते हैं तो अगर मान लीजिए आप मोटा राइस यूज़ करते हैं, मोटा राइस, अच्छी क्वालिटी का राइस नहीं खाते हैं, अगर आपकी इनकम पचास हज़ार रुपये पर मंथ हो जाए, आप तुरंत क्या करेंगे, मोटा राइस छोड़ देंगे, आप एकदम अच्छे से फ्रेगरेंस वाली, खुशबूदार वाली अच्छे राइस पे शिफ्ट कर जाएँगे और आपकी क्वालिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। ठीक है ना। इसलिए आपने क्या देखा कि इनकम बढ़ने से ऑलवेज ऐसा मत समझना क्वांटिटी बढ़ता है, नॉर्मल गुड्स में क्वांटिटी बढ़ता है, इन्फीरियर गुड्स में क्वांटिटी क्या होती है, कम हो जाती है। सेवरल यूसेज ऑफ कमोडिटी, अगर प्राइस गिरता है, ध्यान दीजिए, अगर प्राइस गिरता है तो क्या होता है, जैसे मान लीजिए दूध है, दूध की प्राइस बहुत ज़्यादा है, तो हम दूध उतना ही परचेज कर पाएँगे जिससे हमारे घर में क्या हो जाए, बच्चे दूध पी ले और चाय वाय बन जाए गेस्ट वेस्ट के लिए अपने लिए। लेकिन दूध की प्राइस गिर जाए तो, तो हम दही भी बनाना स्टार्ट करेंगे, और गिर जाए तो हम खीर भी बनाना स्टार्ट करेंगे, और गिर जाए तो हम घी भी बनाना स्टार्ट करेंगे, और गिर जाए तो, तो दूध को ठंडा करके मुंह में भी लगाएंगे खूबसूरती बढ़ाने के लिए, खूबसूरती बढ़ाने के लिए दूध का भी लेप लगाते हैं लोग। और कम हो जाए, बहुत ज़्यादा कम हो जाए तो चलो पानी में नहा भी लेंगे उसी से। मेरा कहने का मतलब यह है कि हर प्रोडक्ट का डिफरेंट डिफरेंट यूज़ होता है। अगर प्राइस ज़्यादा चार्ज होता है तो जो उसकी कंपलसरी यूज़ है, जो बहुत एसेंशियल यूज़ है, वो तो आप करते हैं, लेकिन प्राइस जब घटता है तो उसकी यूज़ क्या करते हैं आप, बढ़ाते चले जाते हैं। ठीक है जी, तो इस सबको आपको रनिंगली क्या करना है, पढ़ते चले जाना है। ये वार्म अप मैच की तरह एक तरह से मेन मैच अभी आपका स्टार्ट नहीं हुआ है, ये वार्म अप है। First class warm up, second class warm up चल रहा है। Consumer have different income levels. अगर कंज्यूमर का इनकम लेवल्स अलग अलग है, किसी की इनकम लेवल अगर बढ़ रही है तो वो क्या करेगा, जो गुड्स वो पहले परचेज नहीं कर पा रहा था अब वो गुड्स परचेज करना स्टार्ट कर देगा। अगर मान लो क्या हो गई है, प्राइस गिर गई है तो ठीक है। Consumer have different taste and preferences. पहले क्या था, हर कंज्यूमर की अपनी अपनी टेस्ट होती है। अगर कोई बंदा अपनी आदत से लाचार है, अपनी टेस्ट से, अपनी जीभ से लाचार है, टंग के टेस्ट से लाचार है, प्रेफरेंसेस से लाचार है, तब तो मजबूरी में वो गुड्स परचेज करेगा। लेकिन इस जिसकी कोई ऐसी लाचारी नहीं है वो गुड्स परचेज नहीं करेगा। लेकिन अगर गुड्स की प्राइस घट जाए, कम हो जाए, तो हर कोई बंदा क्या करेगा, फिर वो गुड्स परचेज करना चाहेगा। Exception to the law of demand, अब ये नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, लेकिन मैं चाहूँगा कि पहले आप मुझे ये कह दें कि यस सर, यहाँ तक की बातें हमने कंप्लीट कर ली है, यहाँ तक की बातें हमने क्या की है, कंप्लीट कर ली है, तब जा कर के हम नेक्स्ट पॉइंट पे जाएंगे, exception to the law of demand. Yes sir, यहाँ तक की बातें क्लियर हो चुकी है।
ठीक है, आइए अब आपके दिमाग में एक पॉइंट आएगा कि क्या सर जो डिमांड का लॉ है क्या वो हर जगह होता है ऑपरेट? नहीं, हर जगह ऐसा नहीं होता है कि प्राइस के गिरने से क्वांटिटी बढ़ जाती है, ऐसा नहीं होता है। कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं। क्या एक्सेप्शन होते हैं? प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी भी बढ़ेगा। कहाँ होता है ऐसा सर? देखिए बात करते हैं। आप लोग मुस्कुरा रहे होंगे कि सर जानते हैं इन सब चीज़ों को हम, मुझे भी पता आपको जानते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे तो सब कुछ पढ़ाना है। ये बार बार ऐसा क्यों हो रहा है कि ये खुलने में टाइम लगा दे रहा है? ठीक है जी। सबसे पहला केस है प्रेस्टीजियस वैल्यू ऑफ गुड्स। देखिए कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जिसको आप खरीदते हैं इसलिए दूसरों को दिखाने के लिए, दूसरों को जलाने के लिए, अपनी हैसियत बताने के लिए। शादी ब्याह में जाते हैं, लॉकेट सामने दिखता रहता है, हाथ में कड़े पहने रहते हैं, ठीक है ना। अगर लेडीज है तो फिर बात ही छोड़ दीजिए, फिर तो कोई बात ही नहीं हो, क्या क्या पहनते हैं, बस यहाँ पहनते हैं, यहाँ पहनते हैं, यहाँ पहनते हैं, बहुत कुछ पहनते हैं। तो ये डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट बोलते हैं, डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट। लड़कियाँ तो भी वो कड़ा पहनते हैं और वो भी चेन पहन सकते हैं, दिखाते हैं आप लोग, डायमंड पहनते हैं, डायमंड के रिंग पहनते हैं। तो ये प्रेस्टीजियस गुड्स है, ये जितनी ज़्यादा कॉस्टली होती है लोग अपनी अमीरियत को शो करने के लिए उतना ज़्यादा परचेज करते हैं। इसका प्राइस के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप है। आप जानते हैं ये प्रेस्टीजियस गुड्स के बारे में। इसको वेबलेन गुड्स भी कहते हैं क्योंकि थॉर्नस्टीन वेबलेन ने ये कॉन्सेप्ट दिया था, इसके नाम पर इसको वेबलेन गुड्स भी कहा जाता है। एक बार तो जरूर इसको पढ़ते चले जाइएगा, bed time reading. Giffen goods, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक्स में, इसका बहुत जगह यूज़ करते हैं हम लोग, कॉन्सेप्ट के तरीके से हम पढ़ाते हैं भी, इसके ग्राफ भी डिराइव करते हैं। क्या होता है, sir Robert Griffin nineteen century में इंग्लैंड में ये ऑब्जर्वेशन दिया था कि कुछ पुअर क्लास के लोग होते हैं जो घटिया किस्म का ब्रेड खाते हैं, अगर उस ब्रेड की प्राइस बढ़ जाती है तो वो और ज़्यादा क्वांटिटी परचेज करते हैं, क्योंकि उनको डर होता है कि अगर इसकी प्राइस कुछ ज़्यादा बढ़ गई तो फिर वो घटिया ब्रेड भी, वो ख़राब किस्म के ब्रेड खा करके भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। उस डर से प्राइस बढ़ने के साथ साथ उसकी क्वांटिटी क्या करते हो, और ज़्यादा परचेज करते चले जाते हैं। देखा, तो ये आपका गिफिन गुड्स है। गिफिन गुड्स के बारे में और भी बातें होगी, इसको गिफिन पैराडॉक्स बोलते हैं, ठीक है ना। क्या गिफिन पैराडॉक्स क्या है? पैराडॉक्स मतलब होता है डायलेमा, कॉन्फ्लिक्ट्स, एक्सेप्शंस, ठीक है ना। मतलब प्राइस बढ़ रही है फिर भी लोग गुड्स ज़्यादा खरीद रहे हैं, क्यों भाई ऐसा क्यों हो रहा है? मैंने कहा भी आपको, अगर वो लंदन वाले लोग जो बहुत नाइनटीन सेंचुरी बात थी, जो बहुत ही ख़राब किस्म के ब्रेड खा के जी रहे थे, उसको फियर था कि अगर थोड़ी सी प्राइस बढ़ गई, हमारे पास पैसा ही नहीं, हम तो खरीद ही नहीं पाएंगे, तो और ज़्यादा क्वांटिटी परचेज करता था। फियर ऑफ शॉर्टेज। मुझे याद है बहुत साल पहले की बात है, जब हम दिल्ली आए थे उस वक्त क्या हुआ था, यहाँ पे एक र्यूमर फैल गया था हर जगह कि नमक की शॉर्टेज होने वाली है, नमक मार्केट से ख़त्म होने वाला है। सब कोई सब काम छोड़कर कहाँ खड़ा हो गया, नमक की दुकान के सामने, परचून दुकान के सामने खड़ा हो गया, ग्रॉसरी शॉप्स।
लाइन लगा दी सबने नमक खरीदने के लिए। नमक की शॉर्टेज पूरी तरह से इतनी शॉर्टेज हो गई कि उसकी प्राइस तो दो दो सौ रुपये, तीन तीन सौ रुपये किलो हो गया। अंत में उस वक्त चीफ मिनिस्टर थी लेट सुषमा स्वराज, उनको मीडिया में आना पड़ा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ा, उनको बताना पड़ा कि भाई नमक की कोई शॉर्टेज नहीं है। उनको बताना पड़ा कि गुजरात में हमारे चीफ मिनिस्टर हैं केशु भाई पटेल थे उस वक्त चीफ मिनिस्टर, केशु भाई पटेल, हाँ, उनके साथ उनकी, उन्होंने फोटो शेयर किया कि हमारे पास बहुत नमक है, कोई चिंता वाली बात नहीं है। तब धीरे धीरे जाके न्यू रूमर खत्म हुआ और लोगों ने नमक की नमक परचेज करना करना बंद करी और तब फिर जाके क्या हुआ, नमक अपने नॉर्मल प्राइस पे आ पाया। नमक जैसी छोटी चीज़ जितना हम खाते हैं उससे ज़्यादा फेंक देते हैं हर रोज़, वो भी अपने पास आ जाए तो आपकी हैसियत दिखा दे अपनी। नमक जब आप प्लेट में लेते हैं तो जितना नहीं खाते हैं उससे ज़्यादा फेंक देते हैं, ऐसे ही छोड़ो यार कौन खाएगा। लेकिन जब उसकी शॉर्टेज होती है तो पता चलता है उसकी क्या कीमत। तो वही देखा आपने, जब फियर ऑफ शॉर्टेज होता है तो फिर आप क्या करते हैं, प्राइस की चिंता नहीं करते हैं। पैनिक सिचुएशन में आप कुछ भी पैसा देने को तैयार होते हैं। स्पेकुलेशन की बात वही है, ठीक है ना, स्पेकुलेशन की बात है, स्पेकुलेशन में भी यही होता है, ठीक है। आगे आता है इग्नोरेंस इफेक्ट। आपको पता ही नहीं होता है क्या प्राइस होने वाला है, क्या रहने वाला है, आपको जानकारी नहीं है। क्या हर किसी को हर चीज़ की जानकारी होती है? नहीं होती है। उस केस में प्राइस बढ़ रही है तो भी ज़्यादा क्वांटिटी आप परचेज कर लेते हैं। यहाँ जा कर के आपका exception to the law of demand complete हो जाता है पॉइंट वाइज। ये सारे स्टडी मटेरियल आपके पास होंगे, मैं इसलिए लिख नहीं रहा हूँ उसको, इसको लिखने की जरूरत भी नहीं है। जब मेन में न्यूमेरिकल्स आएंगे, बहुत सारी अच्छी बातें होंगी, तो एक एक बात को ढंग से डिस्क्राइब करके हम आपके सामने रखेंगे। Change and shift in demand, आइए जी, दो बातें होती है। एक होता है change in quantity demanded, change in quantity demanded, और दूसरा होता है चेंज इन डिमांड। जल्दी से समझ जाइए इन चीज को, क्या होता है इसका मतलब सर। देखो, प्राइस में अगर कमी हुई, कम हो गया तो क्वांटिटी बढ़ जाएगा, प्राइस अगर बढ़ गया तो क्वांटिटी घट जाएगा। इसको बोलते हैं क्या, change in quantity demanded. This is called change in quantity demanded, this is called change in quantity demanded. Price गिर गई तो क्वांटिटी बढ़ गया, प्राइस बढ़ गई तो क्वांटिटी घट गया। This is called change in quantity demanded. लेकिन अगर प्राइस को छोड़ करके any factors, any other factor changes, any other factors change except what, except price. Price में चेंज नहीं हो रहा है, प्राइस में कोई चेंज नहीं हो रहा है। और फैक्टर कौन से है सर? मैंने बताया था डिमांड फंक्शन में कि डिमांड किन किन बातों पर डिपेंड करता है, इनकम पर डिपेंड करता है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस पर डिपेंड करता है, और बहुत सारी बातें हो सकती है। सब्सटीट्यूट गुड्स के प्राइस पर डिपेंड कर सकता है, सब्सटीट्यूट गुड्स के प्राइस पर डिपेंड कर सकता है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के प्राइस पर डिपेंड कर सकता है। प्राइस को छोड़ दो, प्राइस ऑफ गुड्स छोड़ दो, अगर मैं क्यू एक्स की बात कर रहा हूँ तो प्राइस को छोड़ दो, इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है। इसके अलावा किसी और फैक्टर्स में चेंज हो रहा है तो उस केस में क्या होगा? चेंज इन डिमांड होगा। चेंज इन डिमांड क्या हो सकता है? दो तरह का हो सकता है। कौन कौन सर? इंक्रीज इन डिमांड और दूसरा क्या? Decrease in demand. Increase in demand and decrease in demand. अब मैं यहाँ इसको ग्राफ से समझाता हूँ। देखो, अगर मान लीजिए आपका यहाँ प्राइस है, यहाँ क्वांटिटी है, प्राइस कम हुआ तो क्या क्या हुआ, इसमें मूवमेंट हुई। देखो ना, प्राइस बढ़ गया तो इसमें इधर की तरफ मूवमेंट हुई। This is called what? This is called change in quantity demanded. This is called change in quantity demanded, क्योंकि किसमें चेंज हो रहा है? प्राइस में चेंज हो रहा है। अगर मान लो ये डिमांड कर्व है और प्राइस में कोई चेंज नहीं हुआ है, लेकिन अदर फैक्टर्स में चेंज हुआ है, तो उसकी वजह से क्या हो सकता है? डिमांड कर्व शिफ्ट करेगा, इधर शिफ्ट करेगा, इधर। This is called shift in demand, this is called shift in demand. ये क्या कहलाएगा? इंक्रीज। ये क्या कहलाएगा? डिक्रीज। बहुत बेसिक बात है, बच्चे सब जानते हैं इन चीज़ों को। शिफ्ट इन डिमांड में क्या होगा? Increase in demand and decrease in demand, parallel shift करेगा, राइटवर्ड एंड लेफ्टवर्ड। लेकिन जब एक पे मूवमेंट होती है, इसको बोलते हैं movement in demand, movement on demand कर या डिमांड बोल दो, इसको बोलते हैं contraction and expansion, contractionary expansionary, expansion and contraction. ये जो है एक्सपेंशन है और ये क्या है, ये इधर की तरफ जाती है, ये कॉन्ट्रैक्शन है। समझ रहे बात को ना? शॉर्ट शॉर्ट लिख रहा हूँ क्योंकि समझते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ? शिफ्ट हुआ है। प्राइस को छोड़कर, गुड्स की प्राइस को छोड़कर किसी और फैक्टर में चेंजेज होगा तो उस केस में शिफ्ट इन डिमांड होगा। तो यही शिफ्ट इन डिमांड का कॉन्सेप्ट यहाँ पे है। समझ गए? Yes sir. इसको भी एक रनिंगली आपको इस, इस मैटर को, मटेरियल को क्या करना चाहिए, पढ़ते जाना चाहिए। देखिए एक्सटेंशन इन डिमांड कर्व हो रहा है, दूसरा यहाँ क्या हो रहा है, when the price, ये, ये कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, और साथ साथ शिफ्ट इन डिमांड की बात भी हो गई है, समझा चुका हूँ मैं आपको। इन सब चीज़ों में इंक्रीज इन डिमांड, जब राइट वर्ड शिफ्ट करेगा तो क्या करेगा, इंक्रीज इन डिमांड होगा। राइट वर्ड शिफ्ट करेगा तो इंक्रीज इन डिमांड होगा, लेफ्ट वर्ड शिफ्ट करेगा तो डिक्रीज इन डिमांड होगा।
ठीक है बच्चे, rightward shift, decrease in demand देखो राइट लेफ्ट वर्ड शिफ्ट कर रहा है। ठीक है सर, ये सारी बातें एक बार, एक बार तो कम से कम आपको क्या करना चाहिए, बेड टाइम में मटेरियल लेना चाहिए और घंटे के अंदर ही सारा पढ़ते चलाना चाहिए। ठीक है, आगे बात आती है changes in price causes an extension and contraction. अगर डिमांड कर्व के प्राइस में चेंज होगा तो एक्सटेंशन होगा, इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा, movement on the demand curve होगा। Factors which can cause increase और डिक्रीज, इंक्रीज और डिक्रीज कौन कौन कॉज कर सकता है, ये सारे फैक्टर्स यहाँ पे दिए हुए हैं। प्राइस के अलावा सब छोड़ के, प्राइस को छोड़ दो, उनके अलावा सारे फैक्टर्स जैसे taste and preferences, change in consumer expectation, advertisement, money income, substitute goods and complementary goods, subsidies, government की तरफ से सब्सिडी चेंज हो जाए, गवर्नमेंट क्या करे, आपको कोई सामान खरीदने में मदद करे, सब्सिडी दे आपको। पचास रुपये की सामान है, गवर्नमेंट कहती है बीस रुपये आप दे दो, थर्टी रुपये मैं देता हूँ, मज़ा आ जाएगा फिर तो, ढेर सारी क्वांटिटी आप परचेज करेंगे। तो यहाँ इन सब चीज़ों में देखना है। Wealth distribution, real income, climate change, weather change, credit availability, change in populations, country की पॉपुलेशन में चेंज आ गया। इन सबसे क्या होगा, शिफ्ट इन डिमांड होगा। क्या सर ऐसा कोई क्वेश्चन आ सकता है कि write on the factors which is responsible for shift in demand? बिल्कुल नहीं आ सकता है। सर आपने जो पिछली क्लास में पढ़ाया था वो कोई एग्जाम में आएगा? नहीं आएगा। आज जो पढ़ा रहे हो एग्जाम में आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। हाँ, पिछले क्लास में पढ़ाया था उसमें थोड़ा सा स्लोप था, वो उसकी जरूरत आपको पड़ेगी। इन सारे चीज़ों की जरूरत पड़ेगी सिर्फ कॉन्सेप्ट के लिए, एग्जाम में ये सब चीज़ नहीं आने वाला है। और अगर मैं कुछ पढ़ाता हूँ तो सिर्फ वही नहीं पढ़ाऊंगा जो एग्जाम में आएगा। एग्जाम में आएगा वही पढ़ाने का मतलब हुआ कि मुझे क्वेश्चन पेपर दे दो और मैं सॉल्व कर देता हूँ। ऐसा होता है क्या? कॉन्सेप्ट की बात करो, पूरा डिटेलिंग की बात करो। एग्जाम में जो आएगा वो तो हम पंद्रह बीस दिन पहले भी समझा देंगे आपको। ठीक है सर, तो फैक्टर चेंजिंग डिमांड, कौन कौन से फैक्टर उसी बात को बता रहा है, इंक्रीज एंड डिक्रीज। एक बार आपको गो थ्रू करना है इसको। यहाँ से नया टॉपिक स्टार्ट होता है, बहुत ही मज़ेदार। मैं बिल्कुल भी नहीं कह सकता हूँ कि बच्चे यहाँ से, यहाँ के बाद से क्या कर देंगे आपको, हम भगा देंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। नहीं भगा सकते यहाँ के बाद से। यहाँ के बाद से एक्चुअली आपका कोर्स स्टार्ट होता है, एकदम एब्सोल्युटली, कोई वार्म अप नहीं, proper classes, elasticity of demands, proper classes start होती है। जब प्रॉपरली classes स्टार्ट होती है तो क्यों ना अगली क्लास से बात करें। जो नेक्स्ट क्लास में बात होगी वो fifty percent, twenty percent initially तो वार्म अप होगा, लेकिन आगे के बाद से तो फिर तो बिल्कुल सिलेबस, सारे क्वेश्चन, सारे न्यूमेरिकल्स, मज़ा आ जाएगा फिर। ठीक है बच्चे, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए। मेरे वेबसाइट पे जाइए, आपको सब दिख रहा होगा, वेबसाइट का आईडी भी दिख रहा होगा आपको स्क्रीन पे, व्हाट्सअप नंबर भी दिख रहा होगा। ठीक है, अपने फ्रेंड्स तक इसको शेयर कीजिए। कोई अगर आपको कमी लगती है तो मुझे व्हाट्सएप पे सजेशन भी दे सकते हैं आप। ठीक है, इंप्रूवमेंट करेंगे जितना मैक्सिमम हो सकता है। सेमेस्टर वन की classes भी होती है हमारे यहाँ, सेमेस्टर 2 की भी, सेमेस्टर 3 की भी, सारे classes, इवन एम ओ ए कॉन्फ्रेंस की भी। जहाँ तक आप जाना चाहेंगे हमारे साथ, हम वहाँ तक आपके साथ चलेंगे। God bless you all, take care, bye bye and see you.